Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, quick IAS YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग आधुनिक बिहार का इतिहास देखेंगे। इसमें हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन को देखेंगे कि बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, कौन-कौन से केंद्र थे, सबको यहाँ पे हमें देखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। सत्तर BPSC का जो पेपर है वो सत्रह नवंबर को है। टाइम बहुत कम बचा है, इसलिए इन सब सब्जेक्ट को अच्छे से इसको तैयार कीजिएगा। कहीं कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन बिहार में जो हुआ था, चाहे भारत छोड़ो आंदोलन हो, चाहे असहयोग आंदोलन हो, सबके वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको एक क्लास मिले। हम लोग शुरू करते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो अर्थ होता है, तो सविनय अवज्ञा का हिंदी अर्थ ये होता है कि राज्य की ओर से जारी किसी कानून का नम्रतापूर्वक या विनयपूर्वक विरोध या अवमानना करना होता है। इसका मतलब ये होता है कि हम किसी भी कानून को नहीं मानेंगे और विनयपूर्वक, बिल्कुल नम्रतापूर्वक जो है हम कानून का उल्लंघन करते हैं। इसके लिए हम किसी तरह प्रकार की हिंसा नहीं करेंगे और बिल्कुल जो है नम्रतापूर्वक हम कानून का और उल्लंघन करेंगे, अवमानना करेंगे। इसी को कहा जाता है सविनय अवज्ञा। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी ने जब शुरू किया था तो गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने से पहले कांग्रेस के किसी भी अधिवेशन में जब कोई प्रस्ताव, जब कोई आंदोलन शुरू करते थे तो उसका कोई ना कोई प्रस्ताव हमेशा रखा जाता था। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रस्ताव पर अनुमति गांधी को कहाँ मिली थी? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है अध्यक्ष थे किसके? लाहौर अधिवेशन के उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और इसी अधिवेशन में जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रस्ताव को पास किया गया था और गांधी को यह अनुमति दी गई थी कि आप सविनय अवज्ञा आंदोलन चला सकते हैं। इसी अधिवेशन में गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया था। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रस्ताव किसने पेश किया था? तो गांधी ने। कहाँ पेश किया था? लाहौर अधिवेशन में। उसके अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। तो याद रखना इसी अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रस्ताव को पास किया गया था। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको अच्छे से आप लोग याद कर लीजिएगा। ठीक है, जब गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर रहे थे तो उससे पहले लॉर्ड इरविन के सामने ग्यारह सूत्री मांग पेश की थी। तो ग्यारह पॉइंट, उसमें ग्यारह पॉइंट थे, इसलिए उसको नाम दिया गया ग्यारह सूत्री मांगे। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इतिहास में ग्यारह सूत्री मांग का संबंध किससे है, तो महात्मा गांधी से है। किस आंदोलन से है? सविनय अवज्ञा आंदोलन से है। तो गांधी जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर रहे थे उसके पहले जो है लॉर्ड इरविन को जो है एक मौका और दिया बातचीत का और ग्यारह सूत्री मांग पेश किया और कहा कि अगर ये ग्यारह सूत्री मांग आप मान लेते हैं तो हम सविनय अवज्ञा आंदोलन नहीं शुरू करेंगे। तो याद रखना गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने से पहले वायसराय लॉर्ड इरविन से बातचीत कर समझौते का प्रयास किया और अपने समाचार पत्र यंग इंडिया में ग्यारह सूत्री मांग पेश की। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गांधी ने ग्यारह सूत्री मांग जो पेश की थी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने से पहले वायसराय लॉर्ड इरविन के सामने, वो अपने किस समाचार पत्र में उसका प्रकाशन किया था? तो यंग इंडिया में किया था, ये आपको याद रखना है। और ग्यारह सूत्री मांग जो है गांधी ने जब पेश किया था तो उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड इरविन थे। इस बात को आपको नोट कर लेना है, याद कर लेना है। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में अब पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ग्यारह सूत्री मांग कौन कौन सी थी? कभी कभी एग्जाम में ये भी पूछ देते हैं कि महात्मा गांधी ने जो ग्यारह सूत्री मांग पेश की थी सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू करने से पहले, उनमें कौन सा पॉइंट है और या कौन सा पॉइंट नहीं है। तो कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, तो इसके लिए हमें पहले से ही तैयार रहना है। पहला जो मांग थी गांधी के जो, जो है, तो पहली मांग थी पूर्ण रूप से मदिरा निषेध, अर्थात पूर्ण रूप से शराबबंदी जो है, ये गांधी ने कहा कि पूरे देश में शराबबंदी लागू की जाए। विनिमय दर जो है घटा दिया जाए, तो जो रुपए का विनिमय दर होता था उसको क्या किया जाए, घटाया जाए। भूमि लगान को आधा किया जाए, नमक कर को समाप्त किया जाए, सेना संबंधी व्यय में कम से कम पचास परसेंट की कटौती की जाए, बड़ी सरकारी नौकरियों का वेत, जो नौकरियाँ हैं, जो अधिकारी हैं सिविल सेवा के, उनके वेतन को आधा कर दिया जाए, विदेशी वस्तुओं के आयात पर निषेध लगाया जाए, अर्थात विदेशी वस्तुओं का आयात हमारे यहाँ ना होने पाए। समुद्री जो भारतीय समुद्र तट हैं वो केवल भारतीय जहाज़ों के लिए सुरक्षित रहें, इसके लिए कानून का निर्माण हो कि कोई और किसी देश का जहाज भारतीय तट पर ना आने पाए। सभी राजनीतिक बंदियों को छोड़ दिया जाए और राजनीतिक जो है मामले, जो राजनीतिक मामले बंद कर दिए गए हैं और तथा निर्वासित भारतीयों को देश वापस आने की अनुमति दी जाए, ये भी कहा गया इसमें। गुप्तचर पुलिस या जो या तो हटा दिए जाएं अथवा उनको जनता पर नियंत्रण रखा जाए। तो गुप्तचर व्यवस्था का तो समाप्त कर दो, पुलिस व्यवस्था को, या तो उस पर जनता का नियंत्रण हो, और आत्मरक्षा के लिए हथियार रखने की अनुमति दी जाए। तो ये ग्यारह सूत्री मांग किसने रखा था? गांधी ने अपने समाचार पत्र यंग इंडिया में, किसके सामने? वायसराय लॉर्ड इरविन के सामने। लेकिन इरविन ने इन प्रस्तावों को मानने से इनकार कर दिया। तब गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। और जब गांधी ने ग्यारह सूत्री मांग को वायसराय द्वारा ठुकरा दिया गया तो उन्होंने क्या कहा था? तो यहाँ लिखा है, गांधी के ग्यारह सूत्री मांगों को वायसराय लॉर्ड इरविन द्वारा न मानने पर गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का निर्णय लिया और गांधी ने कहा, मैंने रोटी मांगी थी और बदले में हमें पत्थर मिला। तो गांधी किस आंदोलन के समय कौन सा वाक्य बोलते हैं, कथन कौन सा बोला है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए गांधी ने यह कब कहा था कि मैंने रोटी मांगी थी और बदले में मुझे पत्थर मिला, तो ग्यारह सूत्री मांग जब नहीं मानी गई तब गांधी ने इसको कहा था। तो इसको अच्छे से याद रखना, यही सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कहाँ से होती है, जिसे हम नमक सत्याग्रह, इसी को हम dandi march कहते हैं। तो चाहे नमक सत्याग्रह कहो और चाहे dandi march कहो, बात एक ही है। तो गांधी ने dandi march की शुरुआत कहाँ से किया था, एक यहाँ पर चित्र के माध्यम से समझाने का मैंने प्रयास किया है, आप इसको देख सकते हैं। तो गांधी ने अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से 12 मार्च को जो है दांडी यात्रा की शुरुआत की थी और 6 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंच गए थे। तो डांडी याद रखना नवसारी जिले में है यहीं पर, और यहीं पर डांडी समुद्र किनारे पहुंच करके और उन्होंने नमक कानून का उल्लंघन किया था। तो टोटल 24 दिन की यात्रा किया था किसने, गांधी ने। तो याद रखना 12 मार्च से 6 अप्रैल तक गांधी चल करके और कहाँ पहुंच गए थे, डांडी। तो अहमदाबाद से डांडी आने का जो मार्ग है, इस मार्ग को भी यहाँ पर दिया गया है। तो जब गांधी अहमदाबाद से चलना शुरू किए थे साबरमती आश्रम से, तो उस समय 78 लोग थे, ठीक है, गांधी के साथ। लेकिन जब गांधी डांडी पहुंचे तो वहां गांधी के सामने जो है भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि जो है कुछ लोग इतिहासकार कहते हैं 5 लाख, तो कोई कहता है 2 लाख, लेकिन कुल मिला के कहना यह है कि वहाँ भीड़ 1 लाख के ऊपर थी। दूसरी बात, जब गांधी अहमदाबाद से चलना शुरू किए थे साबरमती से, तो उन्होंने निर्णय लिया था कि जब तक अब देश आज़ाद नहीं हो जाएगा तब तक मैं साबरमती आश्रम वापस नहीं लौटूंगा। और जब देश आज़ाद हो गया तभी गांधी साबरमती आश्रम गए थे। हो सकता है क्वेश्चन ये भी पूछा जाए कि गांधी ने यह कब कहा था कि साबरमती आश्रम में तब आऊँगा जब देश आज़ाद हो जाएगा। तो जब नमक सत्याग्रह निकालने का निर्णय लिया था, Dandi Satyagrah निकालने का निर्णय लिया था, तब उन्होंने गांधी ने यह बात कही थी। तो इस मैप के माध्यम से वही समझाने का प्रयास किया गया कि गांधी का आने का मार्ग क्या था अहमदाबाद अर्थात साबरमती आश्रम से लेकर के डांडी तक, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो लिखा है गांधी जी 12 मार्च को साबरमती आश्रम, ठीक है, बारह बारह मार्च को साबरमती आश्रम अहमदाबाद से नमक सत्याग्रह, जिसे dandi march भी कहा जाता है, की शुरुआत 12 मार्च से लेकर के 6 अप्रैल तक की यात्रा की थी। तो ये डेट याद रखना, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है, आगे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अब याद रखना 24 दिन की इस यात्रा में गांधी डांडी पहुंचे और नवसारी जिला गुजरात। याद रखना, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी जो जहाँ डांडी गए थे नमक सत्याग्रह का जो जो शुरू किया था dandi march, डांडी जब पहुंचे थे, डांडी जो है कहाँ पर है, तो याद रखना ये गुजरात के नवसारी जिले में है। और वहाँ पर एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर, अब देख सकते हैं एक मुट्ठी जो है नमक हाथ में लेकर के कानून, नमक कानून का उल्लंघन किया और यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन कार्यक्रम की शुरुआत हो जाती है। तो महात्मा गांधी ने वहाँ एक मुट्ठी नमक उठाया और कहा कि अब आज के बाद कोई भी जो है नमक पर कर नहीं देगा। और नमक को ही क्यों चुना, तो कि ये हर व्यक्ति, हर वर्ग, हर धर्म से जुड़ा हुआ है। कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी समुदाय हो, कोई भी धर्म हो, कोई भी वर्ग हो, सबका संबंध नमक से होता ही है। इसलिए गांधी ने सबको जोड़ने के लिए नमक को ही चुना। यह बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको हमें अच्छे से याद रखना है, ठीक है।
अब यहाँ क्वेश्चन आगे बढ़ेगा कि गांधी जी ने यह यात्रा अपने 78 प्रतिनिधियों के साथ शुरू की थी। तो बिहार में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि 78 प्रतिनिधियों के साथ जब गांधी यात्रा शुरू किए थे तो उसमें जो है याद रखना बिहार से कितने लोग थे, इसकी इसको और बिहार से जो व्यक्ति था उसका नाम क्या था, तो वो भी हमें बताना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अभी आपको मैं बताता हूँ। आगे बढ़ते हैं, लिखा है एक बात यहाँ आपको नोट कर लेना है, सुभाष चंद्र बोस ने जब गांधी dandi march निकाले थे तो सुभाष चंद्र बोस ने गांधी के dandi march की तुलना नेपोलियन के एल्बो से पेरिस मार्च और मुसोलिनी की रोम मार्च से तुलना की थी। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ऐसा कौन स्वतंत्रता सेनानी था जिसने नेपोलियन के एल्बो से पेरिस मार्च और मुसोलिनी के रोम मार्च से तुलना की थी गांधी के dandi march से, तो वो सुभाष चंद्र बोस जी थे। ठीक है, इसको आपको नोट करके अच्छे से याद करना। ऐसे सब क्वेश्चन एग्जाम में जब पूछे जाते हैं तो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, इसको बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन के कार्यक्रम क्या थे? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के कार्यक्रम जो निकाले गए थे, पहला था गांव-गांव में नमक कानून को तोड़ा जाए, तो गांव-गांव में नमक कानून तोड़ा गया। छात्र सरकारी विद्यालय और कर्मचारी दफ्तरों को छोड़ दें, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार और उसे जलाया जाए, सरकार को जो है किसी प्रकार का जो है कर न दिया जाए, महिलाएं शराब, अफीम और विदेशी वस्तुओं के दुकानों पर धरना देगी। तो महिलाओं ने इस, इस आंदोलन में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था, ये भी आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन को हम लोग देखेंगे कि बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ कहाँ हुआ था, कौन कौन इसके नेता थे और यहाँ कौन कौन से कार्यक्रम को अपनाया गया। पहला है, दांडी यात्रा में गांधी के साथ बिहार के गिरिवरधारी चौधरी उर्फ कारो बाबा ने भाग लिया था। तो 78 प्रतिनिधियों में एक प्रतिनिधि बिहार से भी थे सविनय अवज्ञा आंदोलन में, तो उनका नाम क्या था? गिरिवरधारी चौधरी, या भी उनको कहते थे कारो बाबा कहते थे। ये गांधी के साथ इसमें शामिल थे। जब 78 लोग नमक सत्याग्रह के लिए साबरमती से चले थे डांडी के लिए, तो उसमें एक व्यक्ति बिहार के भी थे। इनको अच्छे से याद रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, इसी तरह से इसी क्रम में बिहार में विदेशी वस्तुओं और नशीले पदार्थों की दुकानों पर धरना देने का कार्य आरंभ हुआ। पटना में मई 1930 में एक स्वदेशी संघ की स्थापना की गई, जिसके अध्यक्ष कौन थे? सर अली इमाम थे। तो स्वदेश याद रखना, जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था उस समय जो है मई 1930 में पटना में एक क्या स्थापित किया गया था? स्वदेशी संघ की स्थापना की गई थी और इसके अध्यक्ष कौन थे? ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो याद रखना सर अली इमाम थे। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था तो बिहार में स्वदेशी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? पटना में की गई थी। कब की गई थी? मार्च 1930 में की गई थी। अध्यक्ष कौन थे उसके? सर अली इमाम थे।
उपाध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, इनको याद रखना है। और सचिव कौन थे? तो याद रखना के बी दत्त और हसन जो है इमाम को इसका क्या बनाया गया था? मुख्य सचिव बनाया गया था। तो याद रखना इन चारों लोगों के नाम याद रखना, इनका संबंध किससे है? स्वदेशी संघ से है। अब यहाँ से अगर क्वेश्चन आ जाए तो गलत ना होने पाए, इसको आप बहुत अच्छे से केयरफुली तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रांतीय प्रशासक दीप नारायण सिंह को नियुक्त किया गया था। तो याद रखना कांग्रेस ने क्या किया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन को चलाने के लिए बिहार में प्रांतीय प्रशासक के रूप में किसे नियुक्त किया था? दीप नारायण सिंह को। और इन्हीं के देखरेख में पूरे बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया था। देखरेख कौन कर रहा था? तो दीप नारायण सिंह कर रहे थे। ये प्रांतीय प्रशासक थे। बिहार में कांग्रेस ने इनको नियुक्त किया था। किसके लिए? सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। तो हर पॉइंट में जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसी को मैंने इसमें शामिल किया है आप पढ़ाने के लिए, बाकी चीज़ों को मैंने हटा दिया जिसका कोई मतलब नहीं है। तो याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। 26 जनवरी 1931 को याद रखना लाहौर में जब अधिवेशन हुआ था तो यह निर्णय लिया गया था कि प्रत्येक 26 जनवरी 1930 मतलब प्रत्येक 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। तो पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया था? 26 जनवरी 1930 को। लेकिन बिहार में मनाया गया कब गया? तो 26 जनवरी 1931 को बिहार में स्वाधीनता दिवस जो है मनाया गया। और अनुग्रह नारायण सिंह द्वारा पटना के जो है भंवर पोखर पार्क में राष्ट्रीय झंडा फहराया था। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जब सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था तो बिहार में 26 जनवरी 1931 को झंडा किसने फहराया था? तो याद रखना अनुग्रह नारायण सिंह ने। कहाँ फहराया था? पटना में। पटना में उस पार्क का नाम भी पूछा जा सकता है, भंवर पोखर पार्क था। यहीं पर राष्ट्रीय झंडा किसने फहराया था? अनुग्रह नारायण सिंह। ये भी आप में एक अलग क्वेश्चन बनेगा। इसके अलावा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बिहार में सोडा से नमक बनाने और चौकीदारी कर न देने हेतु सत्याग्रह के लिए गांधी से अनुमति मांगी थी। अब यहाँ पर याद रखना, नमक बनाने के लिए बिहार में तो समुद्र के किनारे बिहार है ही नहीं, तो यह निर्णय लिया गया कि सोडा से नमक बनाया जाएगा और उसका वितरण किया जाएगा। और साथ में राजेंद्र प्रसाद ने यह भी गांधी से अनुमति मांगी थी कि चौकीदारी कर न देने का भी सत्याग्रह की अनुमति मांगी थी, तो गांधी ने यह अनुमति जो है दे दिया था। तो ये बात याद रखना, बिहार में सोडा से नमक बनाया गया था और जो है चौकीदारी कर न देने का भी आंदोलन इसी के साथ चल रहा था। किसके साथ? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के साथ चल रहा था बिहार में। इस बात को अच्छे से याद रखना, ये भी अपने आप एक पॉइंट क्वेश्चन बनेगा। आगे बढ़ते हैं।
इस आंदोलन के दौरान बिहार में चौकीदारी कर न देने का अभियान चलाया गया और बिहार में समुद्री तट न होने के कारण सोडे से नमक बनाने पर बल दिया गया। अब आपको इसको अच्छे से पता चल गया, आपको इसको याद रखना है। अगर पूछा जाए, ये क्वेश्चन आया भी है कि बिहार में कब चौकीदारी कर न देने का अभियान चलाया गया था, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय चलाया गया था। इस बात को अच्छे से याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। बिहार में 6 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह प्रारंभ करने की तिथि निर्धारित की गई थी। क्यों की गई? तो याद रखना, क्योंकि इसी दिन जो है गांधी कहाँ पहुँच गए थे? डांडी पहुँच गए थे। तो 6 अप्रैल को जब गांधी डांडी पहुँच गए तो यह निर्णय लिया गया बिहार में कि बिहार में 6 अप्रैल 1930 को यह निर्णय लिया गया कि नमक सत्याग्रह प्रारंभ करने की तिथि निर्धारित की गई। और जो याद रखना जो है नखास पिंड पटना जिला में एक स्थान है, तो नखास पिंड पटना नामक स्थान से नमक कानून भंग करने हेतु केंद्र के रूप में चुना गया और नखास पिंड चलो का नारा दिया गया। जैसे वहाँ पर डांडी चलो का नारा दिया गया था, वैसे पटना में नखास पिंड से ही नमक सत्याग्रह की शुरुआत की गई थी। कब? 6 अप्रैल 1930 को। और यह कहाँ पर है? ये पटना जिले में है। इस तीन लाइन के जो है, जो तीन लाइन का ये लिखा हुआ है, इसमें कम से कम दो से तीन से चार क्वेश्चन बन सकते हैं। अब इसको आपको अच्छे से याद रखना है। यही सब क्वेश्चन आपसे बिहार में पूछा जाएगा, बड़े-बड़े वाक्य बना के भी पूछा जा सकता है, वन लाइनर भी पूछा जा सकता है, तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो याद रखना, अगर पूछा जाए कि नमक सत्याग्रह के लिए केंद्र किसको बनाया गया था, तो पटना जिले में किसको, जो याद रखना नखास पिंड को बनाया गया था। और ये नारा क्या दिया गया था? नखास पिंड चलो का। ठीक है, कब? 6 अप्रैल 1930 को। ये बात याद रखना, मैं बार-बार इसलिए बोलता हूँ कि जिससे आपको ये बिल्कुल दिमाग में बैठ जाए और आपको याद हो जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सारण और हाजीपुर में व्यापक पैमाने पर नमक कानून का उल्लंघन किया गया और बिहार में सर्वप्रथम सारण और चंपारण में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखना। अब आपसे पूछा जाए कि बिहार में जो है नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था, सबसे पहले कहाँ हुआ था, तो याद रखना सारण और चंपारण में हुआ था। और नमक कानून का उल्लंघन और व्यापक पैमाने पर कहाँ किया गया, तो सारण और हाजीपुर में किया गया था। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखना। अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो गलत ना होने पाए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जितनी चीज़ें थी मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने जो है भारत में नमक सत्याग्रह और जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में और बिहार में जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ शुरू किया गया था, क्या उसका इंपॉर्टेंस था, कहाँ कौन सी घटना घटी, मैंने सब कुछ यहाँ बता दिया है। जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ था मैंने बताया, आप इसको रिकॉल करिएगा। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, तो आप उसको रिवीजन भी करते रहिएगा। और आप लोग रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करो, जितना रिवीजन करोगे आप उतना एग्जाम के नज़दीक जाओगे, एग्जाम पास करने के नज़दीक जाओगे। नया ज़्यादा नहीं पढ़ना है, जितना पढ़े हैं आप उसको रिवीजन करते रहिएगा, आपके क्वेश्चन गलत नहीं हो पाएंगे। लेकिन साथ में साइंस पे फोकस जरूर करिएगा, साइंस के तीस क्वेश्चन आते हैं और करंट अफेयर फोकस कीजिएगा। और बाकी सारे सब्जेक्ट मैं खुद कराऊंगा, करंट अफेयर भी कराऊंगा, बिहार स्पेशल करंट कराऊंगा, मैं सब कुछ कराऊंगा। मेरी कोशिश यही है कि जितना इंपॉर्टेंट चीज़ है सब मैं आपको करवा दूं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जैसे अगर यहाँ से क्वेश्चन अगर आए तो गलत ना होने पाए। Okay, thank you.